हेलो स्टूडेंट, संध्या कंप्यूटर के यूट्यूब चैनल पे आप सभी का एक बार फिर से स्वागत है। देखिएगा फ्रेंड्स, आज जो मैं आप सभी के लिए वीडियो लेके आया हूँ वो है RSCIT exam 31 जनवरी 2021 के लिए 70 important question. फ्रेंड्स, अगर आप इस चैनल पर नए हैं तो प्लीज़ इस चैनल संध्या कंप्यूटर सेंटर को अभी सब्सक्राइब कीजिएगा, साथ ही बेल आइकन को क्लिक कीजिएगा, जिससे क्या होगा फ्रेंड्स, जैसे ही हमारी कोई लेटेस्ट नोटिफिकेशन आएगी सबसे पहले आप तक पहुंचेगी। फ्रेंड्स, ये जो वीडियो है आ, आप सभी के लिए बहुत ही इंपॉर्टेंट इसमें क्वेश्चन बताए गए हैं। फ्रेंड्स, एक आपसे और सजेस्ट करना चाहूँगा कि अभी तक आपने अगर नहीं देखी हो मैराथन क्लास, यानी कि साढ़े तीन घंटे की क्लास जिसमें आपको बताया गया है एक से लगा के सोलह टॉपिक तक फ्रेंड्स संपूर्ण आपको एक विस्तार से अध्ययन करवाया गया है। अगर वो क्लास आपने नहीं देखी है तो प्लीज़ देरी किस बात की, अभी जाइएगा संध्या कंप्यूटर की यूट्यूब चैनल पे, यूट्यूब जो आपका है उस पर जाइएगा। उसके बाद में फ्रेंड्स उस क्लास को आप देखिएगा या फिर इस वीडियो के डिस्क्रिप्शन में जाइएगा, जिससे क्या होगा कि आपको एक से लगा के सोलह टॉपिक तक RSCIT exam 31 जनवरी के लिए फ्रेंड्स एक भी डाउट नहीं रहेगा। फ्रेंड्स देखिएगा, आपका आज एग्ज़ाम है, यानी कि आज आपका 11 बजे फ्रेंड्स समथिंग आपका पेपर हाथों में होगा। आप सभी को सबसे पहले बेस्ट ऑफ लक, यानी कि हमारा जो मिशन है फ्रेंड्स याद रखना कि आपको करवाना है 90 से पार और आपका RSCIT में इस बार करवाना है बेड़ा पार। तो फ्रेंड्स इस लक्ष्य और इस मिशन के साथ आज हम करेंगे RSCIT पे अंतिम वार और आपको करवाएंगे 90 से पार। फ्रेंड्स ये जो आपके 70 महत्वपूर्ण क्वेश्चन है फ्रेंड्स, यहाँ से आपको या तो फिर सिमिलर क्वेश्चन देखने को मिलेंगे या फिर हूबहू आपको क्वेश्चन देखने को मिलेंगे। तो अभी से इस वीडियो को लाइक कर दीजिएगा, अगर चैनल पर नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब कीजिएगा, साथ ही बेल आइकन को दबाइएगा। अब बढ़ते हैं पहले क्वेश्चन की तरफ। देखिएगा आपका जो सबसे पहला क्वेश्चन है कि निम्न में से एक एप्लीकेशन सॉफ्टवेयर नहीं है। तो देखिएगा फ्रेंड्स, अच्छा क्वेश्चन है बट इजी क्वेश्चन है, आप सभी को आराम से आना चाहिए कि आपका जो पेज मेकर होता है एप्लीकेशन होता है, इसके बाद में नोटपैड भी आपका एप्लीकेशन होता है, जो आपको डी ऑप्शन दिया है फोटोशॉप वो भी फ्रेंड्स आपका एप्लीकेशन सॉफ्टवेयर होता है। बट जो आपको दिया है एम एस डॉस, ये इसका राइट आंसर हो जाएगा, क्योंकि आपका जो एम एस डॉस होता है ये फ्रेंड्स सिस्टम सॉफ्टवेयर होता है। क्या फ्रेंड्स? सिस्टम सॉफ्टवेयर होता है। तो ये बातें याद रखना, यानी कि जो आपका सिस्टम सॉफ्टवेयर होता है आपके सिस्टम को शुरू करवाने का काम करता है। इससे जो आपका नेक्स्ट क्वेश्चन है कि गणना के संबंधी कार्यों को करने के लिए किस कंप्यूटर का उपयोग किया जाता है। फ्रेंड्स अच्छा क्वेश्चन है, RSCIT exam के आने लायक क्वेश्चन है। देखिएगा यहाँ पे जो आपको ये ऑप्शन दिया है सुपर कंप्यूटर, यानी कि सुपर से अगर आपको क्वेश्चन पूछता है तो मेरे फ्रेंड्स याद रखना कि जो सबसे शक्तिशाली जो आपका कंप्यूटर है वो कौन सा है, सुपर कंप्यूटर, यानी सबसे तेज़ व सबसे शक्तिशाली। उसके बाद में जो आपको दिया है ऑप्शन एनालॉग, और एनालॉग का जो फ्रेंड संबंध होगा वो आपका होगा मापन से। एनालॉग जो आपको दिख रहा है इसका फ्रेंड्स आपका संबंध हो जाएगा मापन से। बट जो आपको दिख रहा है ये डिजिटल, डिजिटल फ्रेंड्स आपका जो कंप्यूटर है इसका संबंध किससे होगा, गणना से होगा। यानी कि आपको क्वेश्चन में पूछा है गणना के लिए, तो इसका जो राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर सी हो जाएगा। बाकी जो आपको दिख रहा है हाइब्रिड, इसका फ्रेंड्स मापन व गणना दोनों से होगा। ये याद रखना कि हाइब्रिड का दोनों से होता है, बट आपको बात पूछी है गणना की, तो इसका राइट आंसर सी हो जाएगा, यानी डिजिटल कंप्यूटर। उसके बाद में फ्रेंड्स बहुत ही अच्छा क्वेश्चन है, RSCIT एग्जाम में आने लायक क्वेश्चन है। यहाँ पे पूछा है हार्ड डिस्क से डिलीट की गई फाइलें संग्रहित की जाती हैं। तो देखिएगा हार्ड डिस्क से जितनी भी आपकी फाइलें डिलीट होगी वो फ्रेंड्स आपकी टेम्परेरी रूप से कहाँ स्टोर रहेगी, रिसाइकल बिन में, यानी कि जो आपको ऑप्शन दिख रहा है सी वो इसका राइट आंसर हो जाएगा। अब देखिए फ्रेंड्स रिसाइकल बिन से क्वेश्चन पूछने के तरीके ये ये हो सकते हैं कि आप रिसाइकल बिन से फाइलों को पुनः प्राप्त करने के लिए किसका उपयोग करेंगे, तो मेरे फ्रेंड्स याद रखना रीस्टोर का उपयोग करेंगे। इसके बाद में रिसाइकल बिन को अगर आप पूरा फॉर्मेट करना चाहते हैं तो फ्रेंड्स याद रखना आपका क्या होगा, एम्प्टी फोल्डर, यानी कि क्या होगा, एम्प्टी फोल्डर। इसके बाद में एक और फ्रेंड्स याद रखना बात, आपको असत्य क्वेश्चन जो कथन है आपको दे सकता है, तो आपको याद रखना है कि आप रिसाइकल बिन में फाइलों को भेज के अपने डिस्क का रिक्त स्थान कभी भी नहीं बढ़ा सकते, क्योंकि जो आपका रिसाइकल बिन है फ्रेंड्स वो भी हार्ड डिस्क के स्टोरेज का ही यूज़ करती हैं। उसके बाद में आपका जो नेक्स्ट क्वेश्चन है कि कंप्यूटर डेस्कटॉप पर सबसे ऊपरी बार क्या कहलाती है। बहुत ही अच्छा क्वेश्चन है फ्रेंड्स, RSCIT एग्जाम में आने लायक क्वेश्चन है, हालांकि इजी क्वेश्चन है, आप सभी को आना चाहिए। तो देखिएगा सबसे ऊपरी बार पूछा है तो आपकी क्या हो जाएगी, टाइटल बार, यानी कि ये जो आपकी ऊपर वाली बार होती है ये फ्रेंड्स क्या कहलाएगी, टाइटल बार कहलाएगी। जब जबकि अगर आपसे पूछे कि सबसे बॉटम साइड में यानी कि जो सबसे नीचे की तरफ होती है वो फ्रेंड्स आपकी क्या होती है, टास्क बार होती है। क्या होती है, टास्क बार होती है। तो इसका जो राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर डी, यानी कि टाइटल बार। उसके नेक्स्ट जो आपका क्वेश्चन है कि कौन सी मेमोरी सेकेंडरी मेमोरी नहीं है। बहुत ही अच्छा क्वेश्चन है फ्रेंड्स। देखिएगा आपको जो ऑप्शन ए दिया है सीडी, अब सीडी का जो पूरा नाम होता है आपका होता है कॉम्पैक्ट डिस्क। क्या होता है? कॉम्पैक्ट डिस्क, यानी कि सीडी का पूरा नाम कॉम्पैक्ट डिस्क और सीडी आपकी सेकेंडरी डिवाइस होती है जो कि ऑप्टिकल प्रकार की होती है। सेकंड जो आपको फ्लॉपी डिस्क दिया है ये भी फ्रेंड्स आपका होता है, बट आपको जो ऑप्शन दिया है सी यानी कि प्रोग्रामेबल रीड ओनली मेमोरी, ये एक रोम का प्रकार होती है। फ्रेंड्स देखिएगा ये आपकी प्राइमरी मेमोरी होती है, कौन सी? प्राइमरी। तो इसका जो राइट आंसर हो जाएगा वो क्या हो जाएगा? पी रोम हो जाएगा। उसके बाद में जो आपका नेक्स्ट क्वेश्चन है कि हॉट स्पॉट के लिए किस कनेक्टिविटी की आवश्यकता होती है। फ्रेंड्स अच्छा क्वेश्चन है, RSCIT एग्जाम में पूछा जा सकता है, तो आप सभी लोग याद रखना कि अगर आप अपने मोबाइल से किसी को भी जो है आप जो इंटरनेट का आदान प्रदान करना चाहते हैं तो आपको हॉट स्पॉट स्टार्ट करना होगा और हॉट स्पॉट के लिए आपको जो आवश्यक होगा वो क्या होगा? वाईफाई होगा। यानी कि जो आपको ऑप्शन ए दिख रहा है वो इसका राइट आंसर हो जाएगा। अब वाईफाई का अगर पूरा नाम पूछता है तो याद रखना मेरे फ्रेंड्स, वायरलेस क्या होगा? वायरलेस वायरलेस फिडिलिटी होगा। क्या होगा फ्रेंड्स? वायरलेस फिडिलिटी, यानी कि ऑप्शन जो आपको ये दिख रहा है वो इसका राइट आंसर हो जाएगा। उसके बाद में फ्रेंड्स आपका नेक्स्ट क्वेश्चन है, बहुत ही अच्छा क्वेश्चन है कि कौन सा ऐप नागरिकों के मुद्दों को हल करने और समाधान प्रदान करने के लिए बनाया गया है। तो अच्छा क्वेश्चन है फ्रेंड्स, RSCIT एग्जाम में पूछा जा सकता है, तो याद रखना मेरे फ्रेंड्स यहाँ पे जो आपको ऑप्शन दिख रहा है सी यानी कि राज संपर्क, ये फ्रेंड्स नागरिकों के मुद्दों को हल करने के लिए बनाया गया है। यानी कि आप जो भी ऑनलाइन शिकायत है फ्रेंड्स आप राजस्थान संपर्क के द्वारा आप कर सकते हैं। ऑनलाइन शिकायत जो भी आपकी होगी आप किसके द्वारा कर सकते हैं? राजस्थान संपर्क के द्वारा। अब देखिएगा फ्रेंड्स जो आपकी शिकायत होती है वो हमेशा कितने चरणों में गुजरती हैं, तो ये भी आपसे पूछा जा सकता है। तो उसके चरण होते हैं पांच, यानी कि जो सबसे पहला होगा रजिस्ट्रेशन होगा, उसके बाद में फ्रेंड्स मॉडरेशन होगा, उसके बाद में एलोकेशन होगा, उसके बाद में आपका डिस्पोजल होगा और उसके बाद में फ्रेंड्स वेरिफिकेशन होगा। तो आपसे स्टेप पूछा जा सकता है। तो जब भी ऐसा क्वेश्चन दिया है, एक ऑप्शन देता है स्क्रूटिनाइजेशन, तो वो इसका गलत आंसर होता है। उसके अलावा फ्रेंड्स यहाँ पे जो आपको दिया है EPDS, अब देखिएगा EPDS का जो पूरा नाम होता है इलेक्ट्रॉनिक पब्लिक डिस्ट्रीब्यूशन सिस्टम होता है, और ये जो खाद्य सामग्री की जो कमी है उसको पूरा करने के लिए इसको बनाया गया है। बाकी भामाशाह के बारे में याद रखना फ्रेंड्स, अभी तो ये अपडेट हो चुका है, अभी इसका नाम जनाधार है, बट ये जो योजना है भामाशाह ये 2008 के अंदर आई थी और सबसे पहले राजस्थान राज्य ने लाई थी। इसके बाद में जो आपको ई मित्र दिख रहा है फ्रेंड्स, यहाँ से आपको पूछ सकता है एग्जामिनर ई मित्र की शुरुआत कब हुई, तो 2004 के अंदर हुई है। फ्रेंड्स नेक्स्ट जो आपकी आपसे क्वेश्चन किया जा सकता है कि ई मित्रा किस प्रकार का ई गवर्नेंस है, तो फ्रेंड्स याद रखना कि ये जी टू सी प्रकार का ई गवर्नेंस होता है, यानी कि गवर्नमेंट टू सिटीजन प्रकार का ई गवर्नेंस होता है। तो इसका जो राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर सी, यानी कि राज संपर्क हो जाएगा। उसके बाद में फ्रेंड्स बहुत ही अच्छा आपको क्वेश्चन दिया है कि रीडू की शॉर्टकट कुंजी क्या है। अब देखिएगा यहाँ पे आपसे पूछा है रीडू, और रीडू की जो शॉर्टकट कुंजी आपकी हो जाएगी वो क्या होगी, कंट्रोल के साथ वाई, यानी कि जो आपको ऑप्शन दिख रहा है सी वो इसका राइट आंसर हो जाएगा। अगर फ्रेंड्स आपसे पूछता है अंडू की, तो अंडू की मेरे फ्रेंड्स याद रखना कंट्रोल के साथ जेड होगी। क्या होगी, कंट्रोल के साथ जेड होगी। तो ये याद रखना इन दोनों में से अगर क्वेश्चन देता है अंडू की पूछे तो जेड और अगर रीडू की पूछे तो वाई। उससे आपका जो नेक्स्ट क्वेश्चन है कि एम एस वर्ड में किसी भी टेक्स्ट के मध्य लाइन खींची जा सकती है, किससे फ्रेंड्स आप टेक्स्ट के मध्य में बराबर आप लाइन खींच सकते हैं। तो याद रखना आपको जो ऑप्शन दिख रहा है यानी कि बी ऑप्शन स्ट्राइक थ्रू, वो इसका राइट आंसर हो जाएगा। यानी टेक्स्ट के मध्य मान लिया कि ये मैंने कोई टेक्स्ट लिखा है, अब इसके जो बीच में अगर मैं ऐसे लाइन खींचता हूँ तो वो मैं कहाँ से करूँगा, स्ट्राइक थ्रू से करूँगा। जबकि अगर इसके नीचे मुझे अंडरलाइन देनी है तो मैं किससे करूँगा, अंडरलाइन से करूँगा। अब सब स्क्रिप्ट का मतलब होता है इसके साथ में अगर मैं नीचे की तरफ ऐसे कोई लिखता हूँ, जैसे कि मैं अगर लिखूँ एच टू ओ, तो फ्रेंड्स यहाँ पे जो मैंने टू लिखा है वो मेरा सब स्क्रिप्ट हो जाएगा। जबकि दूसरी ओर देखिएगा अगर सुपर स्क्रिप्ट की बात होती है तो आप जो घात देते हो फ्रेंड्स वही आपकी क्या होती है, सुपर स्क्रिप्ट होती है। तो ऐसे क्वेश्चन अगर पूछता है तो याद रखना आपके गलत नहीं होने चाहिए। तो देखिएगा फ्रेंड्स आज का जो मिशन है RSCIT से आपका जो मुकाबला होगा फ्रेंड्स, मुकाबला हमेशा टक्कर का होना चाहिए। एक बात आपसे और कहना चाहूँगा कि फ्रेंड्स थोड़ा आपका टाइम लगेगा, बट बात सुन लेना, बहुत ही काम की बात है कि ये दर्द कहाँ तक पाला जाए, ये युद्ध कहाँ तक टाला जाए, है राणा का वंशज तू भी फेंक जहाँ तक बाला जाए। तो फ्रेंड्स इस मिशन और इस लक्ष्य के साथ हम उतरेंगे आज RSCIT एग्ज़ाम हेतु मैदान में। और मैं आपको गारंटी देता हूं कि फ्रेंड्स अगर मेरे इस चैनल से आपने सारे मॉडल पेपर और उस मैराथन क्लास को देखा है तो फ्रेंड्स आपको 90 से पार इस दुनिया की कोई भी ताकत आपको नहीं रोक सकती। तो फ्रेंड्स अगर आप चैनल पर नए हैं तो प्लीज़ इस चैनल को सब्सक्राइब कीजिएगा। इस चैनल के माध्यम से फ्रेंड्स आपकी बहुत ही हेल्प की जाएगी, जो आपके जितने भी आने वाले कॉम्पिटिटिव एग्जाम है। फ्रेंड्स देखिएगा, एक बात मैं आपसे और कहना चाहूँगा कि आज की जो अपनी आंसर की होगी उसकी सबसे पहले अपडेट पाने के लिए इस चैनल को अभी सब्सक्राइब कीजिएगा। फ्रेंड्स मैं आपसे दावा करता हूं कि आपके एग्ज़ाम होने के 30 मिनट के अंदर अंदर मैं आपको आंसर की एकदम सटीक उपलब्ध करवाऊंगा। तो देखिएगा फ्रेंड्स, ये जो आपका नेक्स्ट क्वेश्चन है कि किसी भी डॉक्यूमेंट को अधिक पठनीय बनाने के लिए किसका उपयोग किया जाता है। अच्छा क्वेश्चन है फ्रेंड्स, RSCIT एग्जाम में आने लायक है। तो देखिएगा, अगर आपको अपने डॉक्यूमेंट को अधिक पठनीय बनाना है तो आपको अपने डॉक्यूमेंट के साथ हेडर और फुटर लगाना पड़ेगा। इसके अलावा फ्रेंड्स जो आपको बुक मार्क है, यहाँ से अगर आपको क्वेश्चन दिया जा सकता है तो आपको अगर किसी निश्चित जगह पे अगर तीव्र तरीके से पहुंचना है तो आप फ्रेंड्स किसका उपयोग करेंगे, बुक मार्क का उपयोग करेंगे। इसके अलावा जो आपको दिख रहा है हाइपर लिंक, यानी किसी के साथ में अगर किसी को लिंक किया जाता है तो वह फ्रेंड्स क्या कहलाता है, हाइपर लिंक। और हाइपर लिंक की जो शॉर्टकट की होती है कंट्रोल के साथ के होती है। तो ये जितने भी क्वेश्चन है फ्रेंड्स याद रखना, इसका जो राइट आंसर हो जाएगा हेडर एंड फुटर होगा। इसके अलावा जो आपका नेक्स्ट क्वेश्चन है कि टेक्स्ट के दोनों तरफ से समान अलाइन करने के लिए किसका उपयोग किया जाता है। तो देखिएगा, अगर आपको करना है टेक्स्ट के दोनों तरफ अलाइन तो जो आपका राइट आंसर हो जाएगा वो फ्रेंड्स क्या होगा, जस्टिफाई अलाइन हो जाएगा। यानी कि मेरे कहने का मतलब ये है कि ये आपका पेज है, अगर आप इसको दोनों तरफ से बराबर अलाइन करना चाहते हैं तो वो फ्रेंड्स आपका कौन सा होगा, जस्टिफाई होगा। अगर लेफ्ट में लेना है तो लेफ्ट अलाइन, राइट में लेना है तो राइट अलाइन, है ना, ये भी याद रखना। इसके अलावा फ्रेंड्स जो आपका नेक्स्ट क्वेश्चन है कि पेज ओरिएंटेशन ऑप्शन किस टैब में उपलब्ध होता है। फ्रेंड्स अच्छा क्वेश्चन है, RSCIT एग्जाम में पूछा जा सकता है। तो देखिएगा, पेज जो आपका ओरिएंटेशन होता है ये फ्रेंड्स आपका उपलब्ध होता है पेज लेआउट में। अब याद रखना कि पेज के ओरिएंटेशन दो प्रकार के होते हैं, जो आपका खड़ा पेज होगा यानी कि जो सीधा होगा वो तो फ्रेंड्स क्या कहलाएगा, पोर्ट्रेट कहलाएगा। जबकि जो आपको आड़ा पेज दिखता है वो फ्रेंड्स आपका कौन सा कहलाता है, लैंडस्केप। और जो ओरिएंटेशन होते हैं ये क्या करते हैं फ्रेंड्स, आपको पेज की स्थिति को बताते हैं, तो ये भी बातें याद रखना। इसके अलावा जो आपको नेक्स्ट क्वेश्चन है कि किस व्यू की मदद से आप टेक्स्ट या ग्राफिक का प्रिंट से पहले पूर्वावलोकन कर सकते हैं। तो फ्रेंड्स अच्छा क्वेश्चन है, RSCIT एग्जाम में पूछा जा सकता है। तो देखिएगा, अगर आपको करना है टेक्स्ट या ग्राफिक्स का प्रिंट से पूर्व अवलोकन तो आपको किसका उपयोग करना पड़ेगा फ्रेंड्स, प्रिंट पे लेआउट का आपको उपयोग करना पड़ेगा। यानी कि जो आपको ऑप्शन दिख रहा है बी, वो इसका राइट आंसर हो जाएगा, यानी प्रिंट प्रीव्यू है वो इसी ऑप्शन में आपका मौजूद होगा।
इससे जो फ्रेंड्स आपका नेक्स्ट क्वेश्चन है कि आर्ग्यूमेंट में उपस्थित सभी सेलों की मूल्य को जोड़ता है तो वो इनमें से कौन होगा। तो फ्रेंड्स याद रखना कि अगर आपको आर्ग्यूमेंट के सभी सेलों के मूल्य को जोड़ना है तो आपको उपयोग करना पड़ेगा बराबर सम का, है ना। तो ये याद रखना, यानी कि ऐसे आपसे क्वेश्चन पूछा जा सकता है। बाकी एवरेज आपका औसत निकालता है, काउंट आपका काउंट करता है, काउंट इफ आपकी कोई विशेष संख्या उसको काउंट इफ करके आप लगा सकते हो। ये सारी बातें याद रखना। इसके अलावा जो आपको नेक्स्ट क्वेश्चन पूछा है कि निम्न में से कौन दी गई एक संख्या नंबर को पूर्णांक बताता है। फ्रेंड्स अच्छा क्वेश्चन है, देखिएगा ये जितने भी मैं नए नए क्वेश्चन लेके आया हूँ फ्रेंड्स एग्जामिनर आपसे पूछ सकता है, तो इनके बारे में कम से कम कंफ्यूज मत होना। फ्रेंड्स अगर आपने अभी तक ऐसे क्वेश्चन नहीं देखे हैं तो आपकी RSCIT बुक की जो टेबल है फ्रेंड्स वहाँ से मैंने ये क्वेश्चन उठाए हैं, इंपॉर्टेंट लग रहे थे इसलिए ही इनको उठाए हैं, क्योंकि अब फ्रेंड्स वो ट्रेंड आपका गया कि आपको बिल्कुल ईजी ईजी क्वेश्चन पूछेगा। फ्रेंड्स देखिएगा 90% ऐसे नहीं बनते, आपको क्या करना होता है कि जो भी इंपॉर्टेंट चीज़ें होती हैं उनको सबसे पहले पढ़ना होता है। फ्रेंड्स आसान जो चीज़ें होती है वो सभी को आती है, आपको ही नहीं आती, वो सभी को आती है। यानी कि जो एवरेज स्टूडेंट होता है फ्रेंड्स उनको भी सारी बातें पता होती है। अब 90 से क्रॉस फ्रेंड्स वो ही जाता है जिसको ये सारे डाउट्स इस क्लियर होते हैं फ्रेंड्स, वही लोग कर पाते हैं। बाकी ऐसे ही नहीं बनते, ऐसे नहीं है कि तुक्का लग गया 90 से पार हो गए फ्रेंड्स, ऐसा कभी नहीं होता। जिसके एकदम कंसेप्ट क्लियर होता है वही लोग 90 से क्रॉस करते हैं। तो देखिएगा यहाँ पे आपको पूछा है कि एक दी गई संख्या एक नंबर को पूर्णांक बनाता है, तो देखिएगा इसका जो आपका राइट आंसर हो जाएगा आपका राउंड, यानी कि जो आपको ऑप्शन दिख रहा है ए, वो इसका राइट आंसर हो जाएगा। फ्रेंड्स एक बार और आपसे निवेदन करना चाहूँगा कि अभी तक आपने नहीं देखी है महा मैराथन क्लास जो संध्या कंप्यूटर सेंटर के द्वारा साढ़े तीन घंटे की क्लास ली गई थी, जिसमें एक से लगा के सोलह तक सारे टॉपिक आपके करवाए गए हैं, तो नहीं देखी है तो अभी जाके देख लीजिएगा। फ्रेंड्स आज एग्ज़ाम है, यानी ग्यारह बजे से पहले जितना भी देख सको देख लो, आपको एग्ज़ाम के लिए काफ़ी हेल्प मिलेगी। इसके अलावा जो आपका नेक्स्ट क्वेश्चन है कि डाटा पॉइंट की वास्तविक वैल्यू कहलाती है, तो फ्रेंड्स अच्छा क्वेश्चन है, RSCIT एग्जाम में आने लायक क्वेश्चन है। तो देखिएगा जो डेटा पॉइंट की वास्तविक वैल्यू है वो फ्रेंड्स आपकी डेटा लेवल्स कहलाती हैं, तो ये याद रखना, ऐसे क्वेश्चन आपसे पूछे जा सकते हैं। इसके अलावा जो आपका नेक्स्ट क्वेश्चन है कि निम्न में से कौन सा साठ एलिमेंट की पूर्वावलोकन तथा विजुअल स्टाइल के चयन करने में ड्रॉप डाउन गैलरी मदद कर मदद करती हैं। तो फ्रेंड्स अच्छा क्वेश्चन है, देखिएगा इसका जो राइट आंसर हो जाएगा आपका सेफ आउटलाइन हो जाएगा। क्या फ्रेंड्स जो आपको ऑप्शन दिख रहा है सी, वो इसका राइट आंसर हो जाएगा।
इसके बाद में आपका नेक्स्ट क्वेश्चन है फ्रेंड्स, अच्छा क्वेश्चन है, RSCIT एग्जाम में पूछा जा सकता है, हाइपरलिंक पूछा है तो मैं पहले ही इस वीडियो के अंदर बता चुका हूं कि आपका जो हाइपरलिंक होगा उसकी जो आपकी शॉर्टकट की होगी कंट्रोल के साथ के। बाकी जो फ्रेंड्स आपको एच दिख रहा है ये रिप्लेस के लिए हो जाएगा, आपको जो बी दिख रहा है ये बोर्ड के लिए हो जाएगा, आपको जो एक्स दिख रहा है ये कट के लिए हो जाएगा। तो फ्रेंड्स इनके बारे में भी पता रखना, एक आध क्वेश्चन शॉर्टकट की से पूछा जा सकता है। इसके अलावा जो आपका नेक्स्ट क्वेश्चन है कि किस टैब में आप पिक्चर, टेक्स्ट बॉक्स, चार्ट इत्यादि इंसर्ट करवा सकते हैं। तो फ्रेंड्स देखिएगा, जब भी अगर इंसर्ट की बात आती है तो याद रखना मेरे फ्रेंड्स, आपको किस टैब की मदद करनी होगी, आपको मदद लेनी होगी इंसर्ट की, यानी कि आपको जो ऑप्शन दिख रहा है सी वो इसका राइट आंसर हो जाएगा। उससे जो आपका नेक्स्ट क्वेश्चन है फ्रेंड्स, अच्छा क्वेश्चन है, RSCIT एग्जाम में पूछा जा सकता है। तो देखिएगा आपको जो क्वेश्चन पूछा है कि मोशन पाथ क्या है, तो मेरे फ्रेंड्स याद रखना कि मोशन पाथ क्या होता है, स्लाइड पर आइटम को मूव कराने की एक विधि होती है जो फ्रेंड्स आपकी क्या कहलाती है, मोशन पाथ कहलाती है। यानी कि ऑप्शन जो आपको दिख रहा है सी वो इसका राइट आंसर हो जाएगा। उससे जो आपका नेक्स्ट क्वेश्चन है फ्रेंड्स, अच्छा क्वेश्चन है, देखिएगा रिपीट हो रहा है, इसका मतलब इस बार इंपॉर्टेंट है। देखिएगा आपसे पूछा है मॉक का पूर्ण रूप क्या है, तो देखिएगा मॉक का जो आपका पूरा नाम होता है वो होता है आपका मैसिव ओपन ऑनलाइन कोर्सेज, यानी कि जो आपको ऑप्शन दिख रहा है सी वो इसका राइट आंसर हो जाएगा। अब देखिए फ्रेंड मॉक से मॉक क्या होता है, ऑनलाइन लर्निंग यानी कि ऑनलाइन शिक्षा का आपका एक प्लेटफॉर्म है। देखिएगा इससे जुड़ी हुई आपकी संस्था है, ई डी एक्स है, यूडेसिटी है, यूडेसिटी है, कोर्सेरा है, खान एकेडमी है। तो फ्रेंड्स ये जितने भी हैं आप याद रखना, आपसे ऐसे क्वेश्चन किया जा सकता है तो कम से कम आपका क्वेश्चन गलत नहीं होना चाहिए। उससे जो आपका नेक्स्ट क्वेश्चन है कि आप अपने पैन कार्ड के लिए आवेदन निम्न वेबसाइट से कर सकते हैं। तो फ्रेंड्स अच्छा क्वेश्चन है, देखिएगा आपसे पूछा है पैन के लिए, तो सबसे पहले तो याद रखना है पैन का पूरा नाम जो आपका क्या हो जाएगा, परमानेंट अकाउंट नंबर हो जाएगा। मेरे ख्याल से सभी को पता होगा क्योंकि मैं नेक्स्ट वीडियो में करा चुका हूँ। देखिएगा बाद में जो आपका पैन जारी करता है एन एस डी एल करता है, यानी नेशनल सिक्योरिटी डिपॉजिटरी लिमिटेड होता है। फ्रेंड्स इसके लिए जो फॉर्म होता है उनपचास ए होता है। जबकि याद रखना जो आपको ऑप्शन में दिख रहा है यू आई डी ए आई, ये फ्रेंड्स आधार कार्ड जारी करता है। कौन करता है? आधार कार्ड जारी करता है ये। बाकी जो आपको दिख रहा है एन वी एस पी, फ्रेंड्स ये राष्ट्रीय मतदाता सेवा पोर्टल इसने जारी किया था। तो कैसे भी आपसे क्वेश्चन किया जा सकता है, इन बातों के बारे में ध्यान रखना। फ्रेंड्स देखिएगा यहाँ से आपसे ऐसा क्वेश्चन किया जा सकता है कि राष्ट्रीय मतदाता सेवा पोर्टल की शुरुआत कब हुई, तो राष्ट्रीय मतदाता दिवस के दिन हुई थी।
इसके अलावा जो आपका नेक्स्ट क्वेश्चन है कि जीपीएस का पूर्ण रूप क्या है। फ्रेंड्स अच्छा क्वेश्चन है, RSCIT एग्जाम में पूछा जा सकता है। तो जो जीपीएस का पूरा नाम होता है वो मेरे फ्रेंड्स याद रखना ग्लोबल पोजिशनिंग सिस्टम, यानी कि जो आपको ऑप्शन दिख रहा है बी, वो इसका राइट आंसर हो जाएगा। उससे जो आपका नेक्स्ट क्वेश्चन है कि आकार, भंडारण क्षमता तथा प्रदर्शन के आधार पर कंप्यूटर का सही वर्गीकरण है। तो फ्रेंड्स अच्छा क्वेश्चन है, मैं पहले वीडियो में बता चुका हूं कि जो आपका आकार, भंडारण क्षमता तथा प्रदर्शन के आधार पर जो कंप्यूटर का सही वर्गीकरण होगा वो आपका कौन सा होगा, सुपर कंप्यूटर, मेन फ्रेम, मिनी और माइक्रो। इसके अलावा फ्रेंड्स अगर आपको ऑपरेटिंग सिद्धांतों के आधार पर पूछता है तो ये वाला ऑप्शन राइट होगा, यानी कि एनालॉग, डिजिटल, हाइब्रिड। बट आपसे पूछा है आकार, भंडारण, तो इसका जो राइट आंसर हो जाएगा super main frame, mini, micro. देखिएगा फ्रेंड्स, मैं अभी आपके लिए अंतिम model paper है इस चैनल के माध्यम से, तो मैं वो क्वेश्चन लेके आया हूँ जो आपके RSCIT एग्जाम में बनने लायक क्वेश्चन है। फ्रेंड्स ऐसे नहीं है कि क्वेश्चन रिपीट हो रहे हैं, ये हो रहा है। फ्रेंड्स आपको जस्ट पढ़ने से मतलब है। मैं हालांकि बहुत सारे क्वेश्चन नए नए लेके आया हूँ, इस जो आपका इस वीडियो है इसमें आपको बहुत ही सारे क्वेश्चन नए नए देखने को मिलेंगे और इस वीडियो के अंदर मेरे से जितना डिटेल में हो सकेगा फ्रेंड्स उतना मैं आपको डिटेल में लेके जाऊंगा, क्योंकि मेरा लक्ष्य है और आप सभी का लक्ष्य एक ही है कि आपको करवाना है 90 से पार और आपका करवाना है इस बार RSCIT पे बेड़ा पार। तो फ्रेंड्स इस लक्ष्य के साथ अपन आगे बढ़ रहे हैं कि कोर्टाना का उपयोग होता है। तो देखिएगा कोर्टाना मैं पहले बता चुका हूं कि ये आपका क्या होता है, वॉइस पावर्ड पर्सनल असिस्टेंट होता है, जिसका उपयोग सर्च बॉक्स की तरह किया जाता है। तो ये बातें याद रखना, यहाँ से पूछी जा सकती हैं। इसके अलावा स्क्रीनशॉट के लिए फ्रेंड्स आपका होगा कौन होगा, स्निपिंग टूल होगा, है ना, ये भी बातें याद रखना, स्निपिंग टूल। उसके बाद में वेब ब्राउज़र आपके कौन कौन से होते हैं, गूगल क्रोम होता है, मोजिला फायरफॉक्स, सफारी, है ना, इंटरनेट एक्सप्लोरर, माइक्रोसॉफ्ट एज, ये सारे आपके वेब ब्राउज़र हो जाएंगे। उसके अलावा जो आपको नेक्स्ट क्वेश्चन दिया है कि नॉर्टन, क्विक हिल, अवीरा उदाहरण है। तो देखिएगा फ्रेंड्स जो आपके नॉर्टन है, क्विक हिल है, अवीरा है, ये जो भी हैं आपके एंटीवायरस के उदाहरण हो जाएंगे। अब जो आपका एंटीवायरस होता है ये फ्रेंड्स क्या करता है, वायरस से आपके सिस्टम को बचाता है, यानी वायरस से बचाता है किसको, आपके सिस्टम को। तो ये कौन कौन से हैं, नॉर्टन, क्विक हिल, अवीरा, कैस्पर की, ये जो भी आपको नाम दिखते हैं सारे के सारे एंटीवायरस होते हैं। इसके अलावा जो आपका नेक्स्ट क्वेश्चन है कि एक ऑपरेटिंग सिस्टम जो जीयूआई का उदाहरण है। अब देखिएगा सबसे पहले तो आपसे क्वेश्चन करेगा जीयूआई का पूरा नाम, तो याद रखना मेरे फ्रेंड्स ग्राफिकल यूजर इंटरफेस होता है। आ, अब देखिएगा जीयूआई में क्या होता है फ्रेंड, जो भी आपको आइकन होंगे वो एक ग्राफिक्स के माध्यम से दिखेंगे। तो इनमें से ऐसा कौन सा विंडोज़ है जिसमें आपको ग्राफिक्स के माध्यम से नहीं दिखते, तो मेरे फ्रेंड्स याद रखना कि आपका यूनिक्स और इसके अलावा एक होता है एम एस डॉस यानी माइक्रोसॉफ्ट डिस्क ऑपरेटिंग सिस्टम, उन दोनों के अंदर फ्रेंड्स आपको सी एल आई प्रकार के दिखते हैं, यानी कमांड लाइन इंटर इंटरफेस प्रकार के, यानी जो भी आपको काम करना होगा उसके लिए आपको अलग से कमांड देनी होगी। इसका जो राइट आंसर हो जाएगा यूनिक्स, यानी कि ऑप्शन डी। उससे जो आपका नेक्स्ट क्वेश्चन है कि फ्रेंड्स आपसे पूछा है कि एक इंटरनेट बोट है जो वेब अनुक्रमण के लिए डब्ल्यू डब्ल्यू को व्यवस्थित तरीके से ब्राउज करता है। तो इसका जो आपका राइट आंसर हो जाएगा फ्रेंड्स क्या हो जाएगा, वेब क्लाउरर या फिर समझना स्पाइडर, यानी कि वेब क्लाउरर या वेब स्पाइडर आपको कैसे भी ऑप्शन करके दे सकता है, तो इसका राइट आंसर ये हो जाएगा। उसके अलावा जो आपका नेक्स्ट क्वेश्चन है फ्रेंड्स, अच्छा क्वेश्चन है कि फॉर्मेट पेंटर के लिए शॉर्टकट कुंजी होती है। तो देखिएगा फॉर्मेट पेंटर के लिए आपकी जो शॉर्टकट कुंजी होगी क्या होगी friends, control alt plus C होगी, यानी कि जो आपको दिख रहा है ऑप्शन ए वो यहाँ से इसका राइट आंसर हो जाएगा। उसके अलावा आपका जो नेक्स्ट क्वेश्चन है कि आप एम एस वर्ड में चुने गए टेक्स्ट के कैरेक्टर को अपर केस या लोअर केस में परिवर्तित कर सकते हैं। तो फ्रेंड्स वो आप कहाँ से करोगे, सेंस केस से करोगे, यानी कि जो आपको ऑप्शन दिख रहा है सी वो इसका राइट आंसर हो जाएगा। बाकी मैं आपसे स्ट्राइक थ्रू सब स्क्रिप्ट यहाँ पे बता चुका हूँ। टेक्स्ट का अगर आपको इफेक्ट डालना हो तो आप टेक्स्ट इफेक्ट से डालोगे। उसके अलावा फ्रेंड्स अच्छा क्वेश्चन है, देखिएगा मैंने पहले भी बोला है Times New Roman, Arial, Calibri, इनके बारे में फ्रेंड्स क्वेश्चन पूछा जा सकता है। सेंचुरी है, इन सभी के बारे में क्वेश्चन पूछा जा सकता है। कैसे भी करके आपको क्वेश्चन दिया जा सकता है, आपसे मिस नहीं होना चाहिए, क्योंकि फ्रेंड्स ये हमारा RSCIT के लिए अंतिम बार है। अगर इसको देख लिया तो आपका बेड़ा पार है। तो देखिए फ्रेंड्स एरियल क्या होता है, एक फॉन्ट होती है, यानी कि एक भाषा का आ, नाम है जिसका क्या नाम है, एरियल, यानी कि जो आपको ऑप्शन दिख रहा है ए वो यहाँ से राइट आंसर हो जाएगा। इसके अलावा आपसे अगर पूछे टाइम्स न्यू रोमन है, कैलिब्री है, तो वो भी क्या होगी फ्रेंड्स, फॉन्ट ही होगी। उसके अलावा जो आपका नेक्स्ट क्वेश्चन है कि अपने वर्कशीट में डेटा का विशेष क्रम आयोजन आ, करवाना आपका क्या कहलाता है। तो फ्रेंड्स अगर आपको विशेष क्रम में आयोजन करवाना है तो वो आपका क्या कहलाएगा, डेटा सॉर्टिंग, यानी कि जो आपको ऑप्शन दिख रहा है सी वो इसका राइट आंसर हो जाएगा। उसके अलावा फ्रेंड्स जो आपका नेक्स्ट क्वेश्चन है कि निम्न में से कौन टेक्स्ट स्ट्रिंग की लंबाई देता है। फ्रेंड्स अच्छा क्वेश्चन है, RSCIT एग्जाम में पूछा जा सकता है इस बार। तो देखिएगा पिछली बार काउंट इफ का पूछा था छः दिसंबर को, आपसे पूछा था कि चालीस से ज़्यादा कोई संख्या है, अब आपको पहचानना है, तो उसके उस उस केस में फ्रेंड्स आपको काउंट इफ लगाना होगा। बट अगर आपको टेक्स्ट स्ट्रिंग की लंबाई पता करनी है तो आपको कहाँ से करनी होगी, लेंथ से, यानी कि जो आपको ऑप्शन दिख रहा है सी वो इसका राइट आंसर होगा।
उससे जो आपका नेक्स्ट क्वेश्चन है कि एरिया प्लॉट में दिखाई देने वाली हॉरिजॉन्टल लाइन क्या कहलाती है। तो फ्रेंड्स बहुत ही अच्छा क्वेश्चन है, एरिया प्लॉट में दिखाई देने वाली हॉरिजॉन्टल लाइन, तो याद रखना मेरे फ्रेंड्स वो क्या कहलाती है, ग्रिड लाइंस, यानी कि जो आपको ऑप्शन दिख रहा है सी वो इसका राइट आंसर हो जाएगा। फ्रेंड्स मैं आपसे एक बार फिर से कहना चाहूँगा कि अगर अभी तक भी आपने नहीं देखी है महा मैराथन क्लास तो फ्रेंड्स ये अंतिम बार है, अभी देख लो, क्योंकि देख लिया तो आपका मैं निश्चित रूप से कहता हूँ कि RSCIT का इस बार बेड़ा पार होगा। और फ्रेंड्स आप वीडियो यानी कि एग्ज़ाम के बाद हमें कमेंट करोगे कि सर आपके वीडियो से हमें बहुत ही हेल्प मिली, तो इसीलिए देरी मत कीजिएगा, जो भी करना है अभी करिएगा क्योंकि टाइम कम है। फ्रेंड्स ग्यारह बजे आपको सेंटर पे जाना है, उस सभी के लिए आप सभी को बेस्ट ऑफ लक। फ्रेंड्स जो भी हमसे पढ़े हैं या नहीं पढ़े, आप सभी के अच्छे परसेंटेज बने, बस यही आशा है हमारी। देखिएगा आपका जो नेक्स्ट क्वेश्चन है कि एम एस excel 2010 में 60 एलिमेंट में भरे जाने वाले कलर के चयन के लिए ड्रॉप डाउन पट्टिका उपलब्ध करवाता है। तो देखिएगा इसका जो आपका राइट आंसर हो जाएगा वो क्या होगा, शेप फिल, यानी कि जो आपको ऑप्शन दिख रहा है सी वो इसका राइट आंसर हो जाएगा। उसके अलावा जो आपको नेक्स्ट क्वेश्चन दिया है कि एक स्लाइड शो में स्लाइड चेंज होने पर डिस्प्ले पे अप्लाइड इफेक्ट क्या कहलाता है। फ्रेंड्स अच्छा क्वेश्चन है, देखिएगा ये जो क्वेश्चन है RSCIT एग्जाम में इस बार आने लायक क्वेश्चन है। तो देखिएगा वो आपका क्या कहलाएगा, स्लाइड ट्रांजिशन, यानी कि जो आपको ऑप्शन दिख रहा है डी वो इसका राइट आंसर हो जाएगा। उसके अलावा जो आपका नेक्स्ट क्वेश्चन है कि निम्न में से कौन सा साइबर थ्रेट का एक प्रकार नहीं है। तो देखिएगा फ्रेंड्स मेलवेयर आपका होता है, फिशिंग भी आपका होता है, डिनाइल ऑफ सर्विसेज भी होता है, जबकि जो आपको दिख रहा है एंटीवायरस फ्रेंड्स ये कभी भी नहीं होगा, क्योंकि एंटीवायरस क्या करता है, आपके सिस्टम को वायरस से बचाने का काम करता है, यानी कि जो आपको ऑप्शन बी दिख रहा है वो इसका राइट आंसर हो जाएगा। इसके अलावा जो आपका नेक्स्ट क्वेश्चन है कि निम्न में से ट्रस्ट सील का प्रकार है। तो देखिएगा फ्रेंड्स यहाँ पे बहुत ही अच्छा क्वेश्चन है, पिछली बार भी ट्रस्ट सील से क्वेश्चन दिया गया था, आपको भी दे सकता है। तो प्राइवेसी सील होता है, बिजनेस प्रैक्टिस सील भी फ्रेंड्स होता है, व्यापार पहचान सील भी होता है। तो आपको जो ऑप्शन दिया है डी वो इसका राइट आंसर होगा, यानी कि उपरोक्त सभी। उसके अलावा आपका नेक्स्ट क्वेश्चन है कि भारत में आईटी के लिए धोखाधड़ी और बेईमानी, बोगस साइट, साइबर धोखाधड़ी के लिए भारतीय दंड संहिता की धारा है। तो फ्रेंड्स अच्छा क्वेश्चन है, मैं पहले भी बोल चुका हूं कि जितनी भी धारा है उनको पढ़ लेना, क्योंकि फ्रेंड्स 6 दिसंबर को यहाँ से एक क्वेश्चन पुटअप किया गया था जो धारा 66 के बारे में, सॉरी 65 के बारे में था, बट यहाँ पे आपसे पूछा है साइबर दो आ, साइबर धोखाधड़ी, बोगस साइट, बेईमानी, धोखाधड़ी। तो फ्रेंड्स इसका जो राइट आंसर आपका होगा वो क्या होगा, धारा चार सौ बीस, यानी कि जो आपको दिख रहा है बी ऑप्शन, वो इसका राइट आंसर हो जाएगा। इसके अलावा जो आपका नेक्स्ट क्वेश्चन है कि किसी भी शेप या पिक्चर को रोटेट करने के लिए किस एनिमेशन का यूज किया जाता है। तो फ्रेंड्स अच्छा क्वेश्चन है, देखिएगा आपको इस जो ऑप्शन दिख रहा है ए यानी कि स्पिन, स्पिन में फ्रेंड क्या होगा कि आप जो भी एनिमेशन करोगे वो फ्रेंड्स आपका सर्पिलाकार यानी कि एक सर्पिलाकार रूप से स्पिन टाइप में आपका रोटेट होगा। इसके अलावा जो आपका नेक्स्ट क्वेश्चन है फ्रेंड्स, अच्छा क्वेश्चन है, यहाँ से RSCIT एग्जाम में आपको देखने को मिल सकता है। तो आपसे पूछा है कि राजस्थान एंटरप्राइजेज वेब कंटेंट प्रबंधक प्लेटफॉर्म का एक उदाहरण है। तो मेरे फ्रेंड्स याद रखना कि इसका जो आपका राइट आंसर होगा वो क्या होगा, राज ए ई एम होगा। अब देखिएगा यहाँ पे जो आपको ऑप्शन दिया है जो राज ई वॉल्ट, ये फ्रेंड्स क्या होता है, राजस्थान सरकार का एक क्लाउड स्टोरेज यानी क्लाउड स्टोरेज बेस्ड समाधान है। तो ये भी याद रखना क्लाउड स्टोरेज बेस्ड समाधान है। इसके अलावा जो आपको राज ई साइन दिया है ये फ्रेंड्स क्या है, डिजिटल हस्ताक्षर को वैध करने के लिए राजस्थान सरकार का एक पोर्टल है। जबकि जो आपको दिख रहा है राजमेघ, ये भी फ्रेंड्स क्या होता है, एक प्रकार का क्लाउड स्टोरेज ही है। इसके अलावा जो आपका नेक्स्ट क्वेश्चन है कि एसएसओ के तहत नागरिक पंजीकरण कर सकता है। देखिएगा फ्रेंड्स अच्छा क्वेश्चन है, इस बार पूछा जा सकता है आपसे। अगर एसएसओ का पूरा नाम पूछता है तो याद रखना मेरे फ्रेंड्स क्या होगा, सिंगल साइन ऑन होगा। इसका जो राइट आंसर हो जाएगा आपका आधार नंबर के जरिए भी कर सकता है, भामाशाह क्रमांक के जरिए भी कर सकता है, आप अपने जीमेल आईडी से भी फ्रेंड्स कर सकते हो, आप अपने फिंगर से भी कर सकते हो, आप अपने मोबाइल से भी कर सकते हो, आप अपने फेसबुक से भी कर सकते हो। तो जैसा भी आपको ऑप्शन दिया जाता है उसको राइट कर देना। इसका जो राइट आंसर हो जाएगा ए व बी दोनों, यानी कि ऑप्शन सी इसका राइट हो जाएगा। उसके अलावा जो आपको नेक्स्ट क्वेश्चन दिया है कि आप अपने एंड्रॉयड मोबाइल के किस गुप्त कोड का उपयोग करके ब्लूटूथ परीक्षण मोड को देख सकते हैं। तो फ्रेंड्स अच्छा क्वेश्चन है, इसका जो राइट आंसर हो जाएगा वो आपका क्या होगा, ऑप्शन नंबर सी यानी कि star H two three two three three one H. Friends मैं आपसे कई दफ़ा बोल चुका हूँ कि आपने अगर ये गुप्त कोड नहीं देखे हैं तो देख लीजिएगा, क्योंकि 6 दिसंबर को आया था, क्या पता आपके भी आ जाए। और ऐसा नहीं होना चाहिए कि अगर आपके आया और आपका रॉन्ग हो जाए। तो देखिएगा फ्रेंड्स, अगर आपने नहीं देखे हैं तो अपनी RSCIT की बुक को उठाइएगा और 10वें टॉपिक में देखिएगा, आपको जितने भी गुप्त कोड याद रख सकते हो उतने फ्रेंड्स रख लेना, क्योंकि अब वो जो पहले क्वेश्चन बनते हैं फ्रेंड्स वो ट्रेंड गया, अब आपसे इजी क्वेश्चन नहीं पूछेगा। हालांकि इजी पूछता है बट सात आठ क्वेश्चन फ्रेंड्स क्रीम वाले क्वेश्चन आते हैं जो वही स्टूडेंट कर पाता है जिसने या तो रेगुलर क्लास अटेम्प्ट की है या फिर जिसके पास नॉलेज अच्छा है। उसके अलावा फ्रेंड्स जो आपका नेक्स्ट क्वेश्चन है कि एक ऑप्टिकल इनपुट डिवाइस जो कागज़ पर पेन या पेंसिल से बने निशानों को पढ़ने का काम करती है। तो मेरे फ्रेंड्स याद रखना कि जो पेन या पेंसिल से बने हुए निशानों को पढ़ने का काम करेगा वो आपका कौन होगा, सॉरी ओ एम आर होगा। यानी कि ओ एम आर का पूरा नाम होता है ऑप्टिकल मार्क रीडर होता है, ऑप्टिकल मार्क रीडर। देखिएगा यहाँ पे बात हो रही है मार्क की, यानी कि निशानों की, तो निशानों को पढ़ने का काम कौन करता है, ऑप्टिकल यानी मार्क रीडर यानी कि ओ एम आर करता है। इसका जो राइट आंसर होगा क्या होगा, ओ एम आर होगा। जबकि फ्रेंड्स ओ सी आर का पूछता है तो याद रखना ऑप्टिकल कैरेक्टर रिकॉग्निशन होता है। बी सी आर से अगर आपको पूछता है तो बार कोड रीडर होता है। एम आई सी आर से अगर आपको पूछता है तो मैग्नेटिक इंक कैरेक्टर रिकॉग्निशन होता है। इसका उपयोग फ्रेंड्स चेक को पढ़ने के लिए बैंकों में किया जाता है, ये भी बातें याद रखना। ये सभी जो हैं आपके ऑप्टिकल इनपुट डिवाइस है, इनके बारे में थोड़ा बहुत पता रखना। इसके अलावा जो आपको नेक्स्ट क्वेश्चन दिया है कि कौन सा प्रिंटर इंक का स्प्रे करते हुए प्रिंट करने का कार्य करता है। फ्रेंड्स अच्छा क्वेश्चन है, आपसे पूछा जा सकता है। अब यहाँ पे पूछा है इंक का स्प्रे करते हुए, तो मेरे फ्रेंड्स याद रखना कि इंक अगर आपको नाम दिखता है तो सीधा का सीधा राइट करना है इंक जेट को। इसके अलावा अगर आपको नाम दिखता है थर्मल, यानी थर्मल को आप सीधा समझना थर्मस से। अब थर्मस आप क्या क्या करता है, चाय को गर्म करता है, यानी कि ये क्या करेगा, गर्म धातुओं का उपयोग करेगा, है ना। गर्म धातु का उपयोग कौन करेगा, थर्मल प्रिंटर। इसके अलावा लेज़र से आप याद रखना ब्लैक पाउडर, क्या याद रखोगे, ब्लैक पाउडर या फिर टोनर, है ना। कैसे भी पूछा जा सकता है, गलत मेरे फ्रेंड्स नहीं होना चाहिए। उसके बाद प्लॉटर का बहुत बार क्वेश्चन पूछा जाता है, तो प्लॉटर क्या करता है, हाई क्वालिटी के वेक्टर या फिर आप बोल सकते हो वेक्टर या फिर आप बोल सकते हो क्या ग्राफिक्स, इसका फ्रेंड्स उत्पादन आपका कौन करता है, तो प्लॉटर करता है। इसका जो राइट आंसर हो जाएगा इंकजेट, यानी कि ऑप्शन नंबर डी इसका राइट आंसर हो जाएगा। इसके अलावा जो आपको नेक्स्ट क्वेश्चन दिया है कि कौन सी मेमोरी को प्रति सेकंड रिफ्रेश किया जा सकता है। फ्रेंड्स अच्छा क्वेश्चन है, आपसे पूछने लायक क्वेश्चन है, तो देखिएगा इसका जो राइट आंसर हो जाएगा वो आपका क्या होगा, डी रैम, यानी कि जो आपको ऑप्शन दिख रहा है बी, यानी कि डायनामिक रैंडम एक्सेस मेमोरी, इसका राइट आंसर हो जाएगा। फ्रेंड्स देखिएगा एक बार और सजेस्ट करना चाहूँगा, अगर अभी तक आपने नहीं देखी है संध्या कंप्यूटर की महामैराथन क्लास जो कि साढ़े तीन घंटे की है, तो एक बार अवश्य देखिएगा फ्रेंड्स। वहाँ से मेरे ख्याल से आपको एक भी क्वेश्चन बाहर जाने की संभावना नहीं रहेगी। फ्रेंड्स मैं दावा करता हूँ कि वहाँ से आपको बहुत ही हेल्प मिलेगी और आपके इस बार RSCIT में परसेंटेज अच्छे बनेंगे। तो देखिएगा अपना जो नेक्स्ट क्वेश्चन है कि सीडी को फाइल कॉपी करने की प्रक्रिया क्या कहलाती है। तो मेरे फ्रेंड्स याद रखना कि अगर आप सीडी को फाइल कॉपी करते हैं तो वो आपकी प्रोसेस क्या कहलाएगी, बर्निंग कहलाएगी। यानी कि जो आपको ऑप्शन दिख रहा है सी, वो इसका राइट आंसर हो जाएगा। इससे जो आपका नेक्स्ट क्वेश्चन है कि टर्म HDMI में HD क्या है। तो फ्रेंड्स अच्छा क्वेश्चन है, आपसे पूछने लायक क्वेश्चन है। तो HD का मतलब क्या होता है, हाई डेफिनेशन। क्या होता है फ्रेंड्स, हाई डेफिनेशन, यानी कि आपको जो ऑप्शन दिख रहा है सी, वो इसका राइट आंसर हो जाएगा। उसके अलावा जो आपको नेक्स्ट क्वेश्चन दिया है कि आमतौर आमतौर पर किस खाते का आ, किस प्रकार का ईमेल खाता व्यापार सेटिंग में उपयोग लिया जाता है। तो फ्रेंड्स अच्छा क्वेश्चन है, आपसे पूछा जा सकता है इकतीस यानी कि आज ही के दिन। तो देखिएगा इसका जो राइट आंसर हो जाएगा यानी व्यापार के लिए फ्रेंड्स ये आपके आउटलुक अकाउंट होते हैं। तो अगर आपसे व्यापार की बात हो रही है तो आपको सीधा समझना है माइक्रोसॉफ्ट एक्सचेंज को, जबकि अगर आपसे ऐसे क्वेश्चन पूछता है कि निजी ईमेल को डाउनलोड करने के लिए, तब आपका राइट आंसर क्या होना चाहिए, POP3। इसका राइट आंसर क्या हो जाएगा, माइक्रोसॉफ्ट एक्सचेंज। इसके अलावा जो आपको नेक्स्ट क्वेश्चन दिया है कि निम्न में से कौन सा एक यूजर अकाउंट है, यानी कि विंडोज़ 10 में कौन सा यूजर अकाउंट होता है। तो मेरे फ्रेंड्स याद रखना कि इसके लिए स्टैंडर्ड भी होता है और आपका एडमिनिस्ट्रेटर भी होता है, यानी कि जो आपको ऑप्शन दिख रहा है सी, वो इसका राइट आंसर हो जाएगा। इसके अलावा जो आपको नेक्स्ट क्वेश्चन है कि EPDS प्रणाली के संदर्भ में FPS का पूरा नाम क्या है। तो फ्रेंड्स अच्छा क्वेश्चन है, अगर आपसे पूछे ऐसे EPDS का पूरा नाम तब तो क्या होगा, इलेक्ट्रॉनिक पब्लिक डिस्ट्रीब्यूशन सिस्टम होगा। अब इसका उपयोग खाद्य सामग्री की कमी को पूरा करने के लिए किया जाता है। यहाँ पे आपसे पूछा है FPS का पूरा नाम, तो देखिएगा FPS का जो पूरा नाम आपका होगा वो होगा फेयर प्राइस शॉप, और आपको जो ऑप्शन दिख रहा है सी, वो यहाँ से राइट आंसर हो जाएगा। उसके अलावा जो आपको नेक्स्ट क्वेश्चन है कि निम्न में से मोबाइल ऑपरेटिंग सिस्टम का उदाहरण नहीं है। तो फ्रेंड्स अच्छा क्वेश्चन है, पूछने लायक क्वेश्चन है। तो देखिएगा एंड्रॉइड भी होता है, एप्पल iOS भी होता है, विंडोज़ फोन भी होता है, बट जो आपको दिख रहा है लिनक्स, लिनक्स फ्रेंड्स क्या होता है, कंप्यूटर का ऑपरेटिंग सिस्टम होता है।
इसके अलावा जो आपका नेक्स्ट क्वेश्चन है कि एक गुप्त कोड जो आपके एंड्रॉयड मोबाइल के हार्डवेयर व सॉफ्टवेयर की जानकारी देता है। फ्रेंड्स अच्छा क्वेश्चन है, इसके बारे में याद रखना। मैं पहले भी बता चुका हूं कि एक आध ऐसा आपको क्वेश्चन दे सकता है एग्जामिनर। तो देखिएगा इसका जो आपका राइट आंसर हो जाएगा क्या हो जाएगा, ऑप्शन नंबर सी, यानी कि star H one two five eight zero star six three sorry three six nine H, यानी कि जो आपको ऑप्शन दिख रहा है सी वो इसका राइट आंसर हो जाएगा। इससे जो आपका नेक्स्ट क्वेश्चन है कि दो या दो से अधिक डिवाइसों के बीच में फाइलों को स्थानांतरित किया जा सकता है। तो फ्रेंड्स अच्छा क्वेश्चन है, देखिएगा अगर आपको दो या दो से अधिक फाइलों के बीच में सॉरी डिवाइसों के बीच में फाइलों को ट्रांसफ़र करना है तो आपको उपयोग करना पड़ेगा शेयरिट का। इसके अलावा जो आपको ऑप्शन में दिख रहा है गूगल प्ले स्टोर, इसका उपयोग ऐप को इंस्टॉल या अनइंस्टॉल करने के लिए किया जा सकता है। गूगल मैप का फ्रेंड्स पिछली बार क्वेश्चन आया था छः दिसंबर को, इसका उपयोग रास्ते एवं पथ को खोजने के लिए किया जाता है। जीपीएस आपका इम्पोर्टेंट है, इसका जो पूरा नाम होगा ग्लोबल पोजिशनिंग सिस्टम होता है, ग्लोबल पोजिशनिंग सिस्टम, यानी कि मैं पहले बता चुका हूँ ये सारी बातें। इसके अलावा फ्रेंड्स अगर आपसे ऐसे पूछता है कि छोटी दूरी पर फाइलों को भेजने के लिए किसका उपयोग किया जाता है, ब्लूटूथ का, और ब्लूटूथ आपका पेन प्रकार का नेटवर्क होता है, यानी कि permanent sorry personal area network. इसके अलावा जो आपका नेक्स्ट क्वेश्चन है फ्रेंड्स अच्छा क्वेश्चन है, वापस अगर आया है तो इसका मतलब important question है। देखिएगा आपका जो क्वेश्चन है कि आप एम एस वर्ड में चुने गए टेक्स्ट के कैरेक्टर को अपर केस से लोअर केस में परिवर्तित कर सकते हैं, तो किससे करेंगे फ्रेंड, सेंस केस से करेंगे, यानी कि जो आपको ऑप्शन दिख रहा है सी वो इसका राइट आंसर हो जाएगा। उसके अलावा फ्रेंड्स अच्छा क्वेश्चन है, देखिएगा मैंने पहले भी बोल रखा है कि धारा से आपको एक आध क्वेश्चन दिया जा सकता है, तो आपको क्वेश्चन दिया है कि भारतीय आईटी अधिनियम 2000 इलेक्ट्रॉनिक अभिलेखों के साथ छेड़छाड़ करना कौन सी धारा में प्रावधान है, यानी कि इसका जो आपका राइट आंसर होगा मेरे फ्रेंड्स क्या होगा, धारा नंबर 43 यानी कि 43 आपका इलेक्ट्रॉनिक अभिलेखों के साथ में अगर छेड़छाड़ करते हो तो उसके लिए जो आपकी धारा होती है 43, यानी कि ऑप्शन सी इसका राइट आंसर हो जाएगा। उसके अलावा आपका नेक्स्ट क्वेश्चन है कि भारतीय दंड संहिता में विश्वासघात का अपराध का प्रावधान कौन सी धारा में है। देखिए फ्रेंड्स मैं लगभग जितनी मेरे से हो सकती है उतनी मैं लेके आया हूँ। इसके अलावा आप RSCIT की बुक से पढ़ लेना। इसका जो राइट आंसर हो जाएगा ये क्या होगा, चार सौ छह होगा, यानी धारा नंबर चार सौ छह।
इससे जो आपका नेक्स्ट क्वेश्चन है कि प्रधानमंत्री जनधन योजना की शुरुआत कब हुई? तो मेरे फ्रेंड्स याद रखना कि जो आपकी प्रधानमंत्री जनधन योजना है इसकी शुरुआत कब हुई? अगस्त 2014 के अंदर हुई। अब इस योजना का मुख्य उद्देश्य क्या है? तो वित्तीय मामले में सबको सक्षम करना, यानी बैंकिंग या वित्तीय मामले में सक्षम करना ही इस योजना का उद्देश्य है। तो ये बातें फ्रेंड्स याद रखना, ऐसे भी आपसे पूछा जा सकता है। उससे जो आपका नेक्स्ट क्वेश्चन है कि निम्न में से कौन सा मोबाइल वॉलेट का उदाहरण नहीं है? फ्रेंड्स अच्छा क्वेश्चन है, आपसे पूछा जा सकता है। तो देखिए अब पेटीएम आपका होता है, फ्री चार्ज भी होता है, एसबीआई बड़ी भी होता है, बट जो आपको दिख रहा है क्या पॉइंट ऑफ सेल फ्रेंड्स भुगतान की प्रणाली होता है, बट ये मोबाइल वॉलेट नहीं होता, ये बातें याद रखना। इसके अलावा जो आपको ऑप्शन में दिया है पेटीएम, अब पेटीएम में जिस कोड का आप स्कैन करते हो फ्रेंड्स वो क्या कहलाता है? क्यूआर। और क्यूआर का अगर पूरा नाम पूछता है तो मेरे फ्रेंड्स याद रखना क्विक रेस्पॉन्स होता है, यानी कि जल्दी जवाब देना, ये आप समझ लेना। इसके अलावा जो आपका नेक्स्ट क्वेश्चन है कि वाईफाई का पूर्ण रूप क्या है, तो अभी मैं बता चुका हूं इस वीडियो के अंदर। तो वाईफाई का जो पूरा नाम होगा फ्रेंड्स क्या होगा? वायरलेस फिडिलिटी, यानी कि ऑप्शन सी आपका राइट आंसर हो जाएगा। उसके अलावा फ्रेंड्स बहुत ही अच्छा क्वेश्चन है कि यूएसएसडी का पूर्ण रूप क्या है। तो मेरे फ्रेंड्स याद रखना कि जो यूएसएसडी है ये एक भुगतान की प्रणाली होती है, यानी कि आप अपने अकाउंट का जो बैलेंस है अपने कीपैड वाले फ़ोन में एक नंबर आते हैं स्टार नाइन नाइन एच, वहाँ से फ्रेंड्स आप चेक कर सकते हैं। तो ये इसी के लिए है। तो देखिएगा इसका जो आपका राइट आंसर हो जाएगा अनस्ट्रक्चर्ड सप्लीमेंट्री सर्विस डेटा, आपसे पूछी जा सकते हैं ये फुल फॉर्म, तो याद रखना मेरे फ्रेंड्स, यहाँ से आपका क्वेश्चन मिस नहीं होना चाहिए। नेक्स्ट जो आपको क्वेश्चन है फ्रेंड्स, इस क्वेश्चन ऐसे आपको क्वेश्चन दे सकता है एग्जामिनर, ये क्वेश्चन बहुत बार एग्जाम में पूछा गया है। तो देखिएगा निम्न को व्यवस्थित कीजिए। अब देखिएगा फ्रेंड्स यहाँ पे अपन को पूछा है व्यवस्थित करने के लिए, तो अभी आपको व्यवस्थित करके बता देता हूँ कि देखिएगा फ्रेंड्स जो आपको सबसे ऊपर आपको दिया है, यानी कि जो आपका दिया है राज ई ज्ञान, राज ई ज्ञान तो फ्रेंड्स आपका क्या होता है, राजस्थान का एक शैक्षणिक पोर्टल है, यानी कि ऑप्शन डी। उसके बाद में ई बाजार आपका क्या होता है, राजस्थान सरकार द्वारा चलित ई कॉमर्स साइट है। इसके अलावा जो आपको दिख रहा है राज ई साइन, वो फ्रेंड्स आपका क्या होता है, राजस्थान डिजिटल हस्ताक्षर के लिए है। बाकी जो आपको दिख रहा है राज ई वर्ल्ड, ये फ्रेंड्स आपका डिजिटल दस्तावेज प्रबंधक है, यानी कि जो आपको ऑप्शन दिख रहा है बी, वो इसका राइट आंसर हो जाएगा। उससे जो आपका नेक्स्ट क्वेश्चन है कि सभी विभागों और सरकारी संगठनों द्वारा शेयर किया हुआ राजस्थान के लिए एक भौगोलिक सूचना प्रणाली है। तो फ्रेंड्स अच्छा क्वेश्चन है, याद रखना मेरे फ्रेंड्स, इसका जो राइट आंसर हो जाएगा आपका ऑप्शन नंबर बी, यानी कि राजदरा। और राजदरा फ्रेंड्स आपका किसका उदाहरण है, जीआईएस का, यानी कि जियोग्राफिकल इंफॉर्मेशन सिस्टम। आपसे पूरा नाम भी पूछा जा सकता है, तो यहाँ से आपका क्वेश्चन मिस नहीं होना चाहिए। फ्रेंड्स, मैं आपसे पहले ही बोल रहा हूँ कि ये अपना RSCIT के लिए अंतिम बार है, यानी कि आपको करवाना है 90 से पार, बस यही मेरा लक्ष्य है। फ्रेंड्स, मैं आपसे फिर से कहना चाहूँगा कि अगर आपको देखना है कल की आंसर की, यानी कि आज की जो आपकी आंसर की होगी उसको अगर आपको देखना है तो अभी आप इस वीडियो को सब्सक्राइब कर दीजिएगा। मैं आपको गारंटी के साथ बोलता हूं कि आपको 30 मिनट के अंदर अंदर बिल्कुल सटीक आंसर की आपको ला के दूंगा। तो आप वेट कीजिएगा, आपको आंसर की अभी थोड़े टाइम बाद आपको मिल जाएगी। जब आपका एग्ज़ाम होने के बाद में आप जैसे ही बाहर आओगे फ्रेंड्स, थोड़े टाइम बाद में आपको आंसर की बता दूंगा। तो उसके बाद में आपका जो नेक्स्ट क्वेश्चन है कि जीपीएस मॉनिटरिंग और बायोमेट्रिक्स उपस्तरीय प्रणाली कौन है। तो मेरे फ्रेंड्स याद रखना कि इसका जो आपका राइट आंसर हो जाएगा वो आपका ऑप्शन नंबर बी, यानी कि आपको दिख रहा है आर डबल ए एस, वो इसका राइट आंसर हो जाएगा। उसके अलावा जो आपका नेक्स्ट क्वेश्चन है कि एक टिकट का रेफरेंस नंबर जिससे टिकट की स्थिति का पता लगाया जा सकता है। तो मेरे फ्रेंड्स याद रखना कि इसका जो राइट आंसर हो जाएगा पीएनआर हो जाएगा। अब पीएनआर का अगर आपसे पूरा नाम पूछता है तो क्या होगा, पैसेंजर पैसेंजर नेम रिकॉर्ड होगा। क्या होगा फ्रेंड्स, पैसेंजर नेम रिकॉर्ड इसका पूरा नाम होगा। तो ये बातें याद रखना। बाकी पैन नंबर का तो आपको पता ही होगा, परमानेंट अकाउंट नंबर होता है। इसके अलावा जो आपको नेक्स्ट क्वेश्चन दिया है फ्रेंड्स, अच्छा क्वेश्चन है, टाइम्स न्यू रोमन क्या है। तो मेरे फ्रेंड्स बहुत बार बता चुका हूँ, मेरे ख्याल से अब बताने की आवश्यकता भी नहीं होगी। क्या होगा, फॉन्ट होगी ये। इसके अलावा जो आपका नेक्स्ट क्वेश्चन है कि आप एक स्लाइड पर अप्लाइड की गई एनिमेशन की सूची को देख सकते हैं। तो फ्रेंड्स आप कहाँ से देखोगे, तो मेरे फ्रेंड्स इसका जो आपका राइट आंसर हो जाएगा एनिमेशन पेन के द्वारा, यानी कि ऑप्शन सी इसका राइट आंसर हो जाएगा। इसके अलावा जो आपका नेक्स्ट क्वेश्चन है कि एम एस power point का पेज कहलाता है। तो फ्रेंड्स याद रखना, बहुत ही अच्छा क्वेश्चन है, आपसे पूछा जा सकता है। तो देखिएगा जो आपका एम एस power point की है वो तो आपकी क्या कहलाएगी, स्लाइड। बट अगर आपसे एम एस वर्ड का पूछता है तो फ्रेंड्स आपका क्या हो जाएगा, डॉक्यूमेंट। और अगर excel से पूछता है तो फ्रेंड्स आपका क्या हो जाएगा, सीट हो जाएगी। तो ये बातें याद रखना, यहाँ से आपको इजी क्वेश्चन दिया जा सकता है। इसके अलावा जो आपका नेक्स्ट क्वेश्चन है कि सेल के चारों ओर काले एक काले रंग की सीमा सेल को संकेत करती है। तो मेरे फ्रेंड्स याद रखना कि इसका जो राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर सी, यानी कि सक्रिय सेल, इसका राइट आंसर हो जाएगा।
इसके बाद में आज का अपना ये लास्ट एंड अंतिम क्वेश्चन फ्रेंड्स, आ, आपकी RSCIT के लिए ये समझ लो कि अंतिम बार, और आपने अभी तक नहीं देखी है मैराथन क्लास तो अभी देखिएगा क्योंकि उससे ही बनेंगे आपके 90 से पार। तो देखिएगा फ्रेंड्स, अंतिम क्वेश्चन है कि एक सुरक्षा प्रणाली है जो किसी भी संगठन के नेटवर्क को बाहरी खतरों से सुरक्षित रखता है। तो देखिएगा इसका जो आपका राइट आंसर हो जाएगा क्या हो जाएगा, ऑप्शन नंबर ए यानी कि फायरवॉल इसका राइट आंसर हो जाएगा। फ्रेंड्स देखिएगा ये थी अपनी एक महत्वपूर्ण प्रश्न उत्तरी यानी RSCIT पे अंतिम बार के रूप में। फ्रेंड्स याद रखना अपना जो लक्ष्य है, अपने खुद पे विश्वास रखना। फ्रेंड्स एक भी क्वेश्चन आप छोड़ के मत आना। आज के लिए आपको बेस्ट ऑफ लक फ्रेंड्स, आप सभी का पेपर अच्छा जाए बस यही दुआ है। और फ्रेंड्स आप अपने एग्ज़ाम के बाद में हमें कमेंट करके ज़रूर बताना कि आपके कितने नंबर बन रहे हैं, जिससे क्या होगा फ्रेंड्स हम लोगों को आइडिया मिलेगा कि यानी कि आ, आ, इस बार हैं जो कितना हाईएस्ट जा सकता है। तो फ्रेंड्स आज के लिए इतना ही। आपको अगर देखनी है सबसे पहले सबसे सटीक आंसर की तो अभी इस चैनल को सब्सक्राइब कीजिएगा, क्योंकि थोड़े ही समय बाद आपके सामने आंसर की मैं लेके आऊँगा, यानी कि आपका एग्ज़ाम होने के जस्ट तीस मिनट बाद आपको आंसर की मिल जाएगी। तो फ्रेंड्स आज के लिए इतना ही, मिलेंगे कल एक नई वीडियो के साथ। तब तक के लिए जय हिंद, वंदे मातरम, जय भारत।